Hey everyone, broccoli for babies. Well, broccoli कब देनी है, क्यों देनी है, कितनी देनी है, कैसे देनी है? Well, broccoli again है एक सूपर फूड है. Broccoli से बच्चों में constipation improve होती है, उनकी एनिमिया की prevention होती है, उनकी eyesight अच्छी होगी और साथी साथ immunity भी बढ़ेगी. लेकिन broccoli से कुछ babies में gas की problem हो सकती है. तो आपको यह याद रखना है, कि broccoli आप 10 months onwards ही introduce करें. अगर बच्चे में फिर भी आप पॉलिक की symptoms देखें, तो इसको और थोड़ा delay कर सकते हैं. अब ब्रॉकली को कैसे देना है, तो आप इसको as finger food steam करके दे सकते हैं, बच्चे इसके color की तरफ बहुत जल्दी attract होते हैं और खालेंगे, टेस्ट जरूर करेंगे. या फिर आप इसको puree की form में किसी की साथ mix करके दे सकते हैं, जैसे carrots के साथ mix करके puree की form में दे दीजें, या फिर आप किसी चीला में इसको steam करके mash करके डाल दीजें, इसका taste और color और ज़्यादा improve हो जाता है, और बच्चे खा भी लेते हैं. तो ब्रॉकली के केस में यही याल रखना है कि 10 months or months introduce करना है, अगर थोड़ा और symptoms, gas के लगें, तो थोड़ा और delay कर दीजें, लेकिन यह याद रखें कि बच्चे हर टेस्ट को develop करने में टाइम लगाएंगे, सुब पेशेंट रहें, बार-बार foods को देते रहें, बच्चे नो डाउट एक दिन food को adjust हो जाएंगे